नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, अगर आपकी फसल के अंदर सफ़ेद भुनका या सफ़ेद मक्खी, जिसको अंग्रेज़ी में वाइट फ्लाई भी बोला जाता है, अगर ये कीट आपकी फसल में लग चुका है और आपकी पूरी जो फसल है वो बंधी बंधी सी हो रही है, तो आज मैं इस वीडियो में आपको चार ऐसे बेहतरीन केमिकल के बारे में बताने वाला हूँ, दवाइयों के बारे में बताने वाला हूँ, जो दोस्तों इनमें से आप किसी एक दवाई का इस्तेमाल करके आपके खेत में जो ये सफ़ेद भुनका, सफ़ेद मक्खी है दोस्तों, ये बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और साथ ही साथ अगर आपकी फसल में किसी भी प्रकार का रसचूसक कीट लग चुका है, जैसे कि थ्रिप्स, पंखी या अन्य जो हमारे हरे भुनके, काले भुनके होते हैं दोस्तों, ये भी दवाइयाँ उनको भी कंट्रोल कर लेंगी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये जो चार दवाइयाँ हैं, ये जो चार केमिकल हैं दोस्तों, ये आपको किसी भी आसपास जो हमारी खाद बीज की दवाइयों की जो दुकानें होती हैं वहाँ पर बड़े कम दाम में और बड़े अच्छे रिजल्ट के साथ में दोस्तों आपको मिल जाएंगी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर जाइएगा। और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आपसे जुड़ी, आपकी खेती से जुड़ी जो जानकारी है वो वीडियो के माध्यम से आती रहती है। चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इन चार दवाइयों के बारे में। तो चलिए किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो सफ़ेद मक्खी है ये आपकी फसल को किस तरीके से नुकसान पहुंचाती है। तो देखिए किसान भाइयों, ये जो अडल्ट मक्खी होती है, जो सफ़ेद भुनका जिसको हम बोलते हैं, ये केवल आपकी फसल को 20% तक ही नुकसान पहुंचाता है। जो असल नुकसान होता है दोस्तों वो होता है इसके बच्चों की वजह से। जो इसके लार्वा होते हैं, जो अंडे से निकलने के बाद में आपके पौधे पर चिपक जाते हैं, पत्तियों के नीचे चिपक जाते हैं, जो आपको ऐसे दिखाई नहीं देते हैं। ये बहुत ही बारीक होते हैं दोस्तों। ये आपके पौधों के अंदर से जो क्लोरोफिल होता है, जो पौधों की जान होती है दोस्तों, उसको बिल्कुल खींच लेते हैं, जिसकी वजह से आपके पौधे में प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है, फल फूल बनाने वाली जो क्रिया होती है, वो बिल्कुल बंद हो जाती है, जिसकी वजह से आपके पौधे धीरे धीरे करके सुकड़ना शुरू कर देते हैं और फल फूल बनाना दोस्तों धीरे धीरे से बंद कर देते हैं। इसी वजह से आपकी पूरी फसल बन जाती है। जैसा कि आपने देखा होगा, मिर्च की फसल के अंदर देखा होगा, जो बन जाती है हमारी मिर्च की फसल, वो ज़्यादातर जो है सफ़ेद मक्खी की वजह से ही बनती है। तो इसीलिए इसको तो कंट्रोल करना ज़रूरी है, इसके जो बच्चे होते हैं इन्हें भी कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप जो दवाइयाँ लाते हैं उससे केवल अडल्ट मक्खी तो कंट्रोल हो जाती है, लेकिन हमारी जो इसके जो बच्चे हैं, जो लार्वा हैं, ये अगर कंट्रोल नहीं होते हैं तो आपकी फसल दोस्तों धीरे धीरे करके बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपके काफ़ी ज़्यादा नुकसान आपको देखने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे इनके जो केमिकल हैं, इसमें से पहले केमिकल के बारे में। तो देखिए, सबसे पहला जो टेक्निकल है वो है एसीटीमाप्रिड 20%, जो दोस्तों आपको कृषि रसायन का इक्का के नाम से मिल जाएगा। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला जो प्रोडक्ट है कृषि रसायन कंपनी का इक्का, इसके अंदर जो टेक्निकल है वो है एसीटीमाप्रिड 20% एसपी फॉर्मुलेशन में। दोस्तों ये जो प्रोडक्ट है ये आपकी सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए सबसे पुराना और सबसे कारगर माना जाता है। इसकी अगर मैं मात्रा की बात करूं कि आपको कितनी मात्रा इसके अपने खेत में इस्तेमाल करनी है, तो इसकी लगभग आपको आधा ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर आप अपनी फसल पर इसका स्प्रे कर सकते हैं। 50 ग्राम का जो डब्बा है वो लगभग 100 लीटर पानी में आप मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। और जो दोस्तों इसके रिजल्ट हैं वो बहुत ही शानदार आपको देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन जो इसका स्प्रे है, अगर आप आज इसका स्प्रे करते हैं तो आज से पाँच दिन बाद आपको अपनी फसल में इसका स्प्रे दोबारा से करना है। इसके साथ में किसान भाइयों, आपको किसी अच्छे जो हमारा सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर आता है उसको भी इस्तेमाल ज़रूर करना है, तभी आपको अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे सफ़ेद मक्खी के खिलाफ। ये दोस्तों इसकी कीमत की अगर मैं बात करूं तो जो 50 ग्राम वाला जो इसका पैकेट, छोटा पैकेट आता है वो 80 से 100 रुपये के बीच में बड़े आराम से आपको किसी भी खाद बीज की दुकान, जो दवाइयों की दुकान होती है, वहाँ पर मिल जाएगा। तो ये हो गई पहली दवाई दोस्तों, इससे भी आपका जो सफ़ेद भुनका है ये बिल्कुल बड़े आराम से कंट्रोल हो जाएगा। अब बात करते हैं दूसरी दवाई के बारे में। जो तो दूसरी दवाई है किसान भाइयों वो है इमिडाक्लोप्रिड। इमिडाक्लोप्रिड का नाम तो आप सभी ने सुन रखा होगा। मेरे हाथ में ये आई I L company की है, जो दोस्तों ट्रैक्टर ब्रांड है। ट्रैक्टर ब्रांड की जो आती है दोस्तों विक्टर के नाम से आती है। इसके अंदर इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस एल फॉर्म में होता है। ये दोस्तों द्रव पदार्थ होता है इसके अंदर। इसकी जो मात्रा आपको इस्तेमाल करनी है वो लगभग <clears throat> एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये मेरे हाथ में पचास एम एल की शीशी है, जो पचास लीटर पानी में आप मिलाकर अपनी फसल पर स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ भी आप स्टिकर का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, जिससे दोस्तों इसके जो रिजल्ट हैं वो बहुत ही शानदार हैं। ये सफ़ेद भुनके को कंट्रोल करने के साथ साथ में जो हमारी थ्रिप्स होती है या हमारा हरा भुनका होता है उसको भी बड़े आराम से कंट्रोल कर लेती है। और साथ ही साथ दोस्तों जो हमारी फसल में पंखी लग जाती है, अगर आप बेल वाली फसलें करते हैं या आपकी जो ध्यान जो धान और गेहूं में जो पंखी लगती है दोस्तों, उसको भी बड़े आराम से कंट्रोल कर लेती है। इसकी अगर मैं कीमत की बात करूं तो मेरे पास जो पचास एम एल की शीशी है ये मात्र अस्सी रुपये की है। अगर आप बड़ा पैकेट लेते हैं इसका तो लगभग डेढ़ सौ रुपये एक सौ साठ रुपये की बड़े आराम से आपको खाद बीज जो जो दुकानें होती हैं, जो दवाइयों की दुकानें होती हैं, वहाँ पर बड़े आराम से मिल जाएगी। तो ये हो गई दूसरी दवाई। अब बात करते हैं तीसरी दवाई के बारे में। तो जो तीसरी दवाई है किसान भाइयों वो है fipronil. Fipronil five percent S C formulation में, ये भी एक तरीके से द्रव पदार्थ है। ये चौथा तीसरा प्रोडक्ट है जो आपको सफ़ेद मक्खी भगाने में काम आ सकता है। आप ये दवाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मात्रा की बात करूं तो इसकी मात्रा भी किसान भाइयों लगभग एक से डेढ़ एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाकर आपको इसका स्प्रे अपनी फसल पर करना है। इसके स्प्रे भी आपको अपनी फसल पर लगभग दो बार करने हैं। अगर आप इसका स्प्रे आज करते हैं तो आज से लगभग छः से सात दिन बाद आपको इसका इस्तेमाल अपनी फसल पर दोबारा करना है, तभी आपको एक बेहतरीन रिजल्ट आपको इसके देखने के लिए मिलेंगे। इसके साथ भी आपको सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर का इस्तेमाल ज़रूर करना है। इसके साथ में दोस्तों सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर इस्तेमाल करने से इसके जो रिजल्ट हैं वो बहुत ही शानदार आते हैं, जिसकी वजह से जो हमारे सफ़ेद मक्खी के जो बच्चे हैं, जो लार्वा हैं, वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं।
इसकी मात्रा दोस्तों एक से डेढ़ एम एल है। कीमत की अगर मैं बात करूं तो लगभग जो ये मेरे पास सौ एम एल की शीशी है, ये सौ रुपये से एक सौ बीस रुपये की बड़े आसानी से आपको किसी अच्छी कंपनी की दोस्तों किसी भी दुकान पर मिल जाएगी बड़े आसानी के साथ में। तो ये हो गई तीसरी दवाई। अब बात करते हैं किसान भाइयों चौथे प्रोडक्ट के बारे में। जो चौथा प्रोडक्ट है किसान भाइयों, उसको आप बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करते होंगे। आपने मार्केट में एक दवाई देखी होगी जो सिमाई वाली दवाई होती है <clears throat> लेकिन दोस्तों वो दो तरह की आती हैं। एक तो होती है जो ईमाबैक्टिन बेंजोइट होती है, जो दोस्तों सूंडी मारने के काम में आती है। एक जो दूसरी सिमाई वाली दवाई होती है वो आती है दोस्तों थायमोक्सम पच्चीस परसेंट। जो थायमोक्सम पच्चीस परसेंट जो भुजिया की तरह देखने में आपको दिखती है, ये जो दवाई है ये भी हमारे रस चूसक कीटों के लिए बहुत ही कारगर है और सफ़ेद भुनके में भी दोस्तों बहुत ही शानदार रिजल्ट इसके देखे जाते हैं। थाइमोक्सम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी ये ग्रैनुअल फॉर्म में दोस्तों आपको मार्केट में मिल जाएगी। इसके रिजल्ट की बात करूं तो बहुत ही शानदार रिजल्ट आते हैं। इसकी मात्रा की अगर मैं बात करूं आपको इसका इस्तेमाल कितनी मात्रा आपकी फसल में आपको लगानी है, तो इसकी जो मात्रा है वो है एक ग्राम प्रति लीटर पानी में आपको मिलाकर अपनी फसल पर स्प्रे कर देनी है। और दोस्तों इसके भी आपको लगभग दो बार तो स्प्रे अपनी फसल पर ज़रूर लेने चाहिए। पहला स्प्रे अगर आप आज करते हैं तो लगभग आज से पाँच या छः दिन बाद आपको दोबारा से अपनी फसल पर स्प्रे करना चाहिए। इसके साथ में किसान भाइयों आपको स्टिकर का इस्तेमाल ज़रूर करना है। स्टिकर से जो है दोस्तों बहुत ही अच्छे इसके जो रिजल्ट हैं वो बढ़ जाते हैं और जो इसकी पावर है काम करने की वो भी बढ़ जाती है। इसकी मात्रा तो मैंने दोस्तों आपको बता दी है। इसकी कीमत की अगर मैं बात करूं तो ये लगभग सौ ग्राम का जो डब्बा होता है ये दोस्तों आप अगर मार्केट से लेते हैं तो सौ ग्राम किसी अच्छी कंपनी की आपको एक सौ बीस या सौ रुपये की बड़े आराम से दोस्तों मार्केट में मिल जाएगी। तो ये चार प्रोडक्ट हैं, इन चार प्रोडक्ट को दोस्तों आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर <clears throat> आपकी जो मिर्च है या कोई टमाटर है वो बिल्कुल बन चुका है तो जो इनकी जो मात्रा है किसान भाइयों उसमें आप थोड़ा बढ़ोतरी कर सकते हैं। हर दवाई की जो मात्रा है वो आधा आधा एम एल आप बढ़ा सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजल्ट दोस्तों आप ले सकते हैं। मेरे बताए गए तरीके से अगर आप इन चारों प्रोडक्ट का, इन चारों दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ये केवल एक अच्छी जानकारी के लिए आपको मैंने ये सारी बातें बताई हैं। इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं सफ़ेद भुनके को भगाने के लिए और जो हमारे रस चूसक कीट होते हैं उनसे छुटकारा पाने के लिए। तो वीडियो की जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। आपका अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में हमसे ज़रूर पूछेगा और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं ऐसी जानकारी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।